बच्चों को लेके आ चुकी हूँ स्कूल से। ठंडी ठंडी हवा चल रही है बाहर बहुत ज़्यादा। Everyone welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और चुईया उधर कर रही है खटपट, क्योंकि बहुत सारी चुईया हो रही है। और यहाँ पर गुड्डू सो तो यहाँ पर गुड्डू सोया हुआ है। बाकी ठंड अब दोबारा स्टार्ट हो गई है, क्योंकि हो गई है शाम से ब्लॉग स्टार्ट, क्योंकि अब लेने जाना है बच्चों को। शाम के बज रहे हैं साढ़े पाँच और मैं बच्चों को लेने जा रही हूँ ट्यूशन से, लेकिन उससे पहले ले आती हूँ ऊपर से कपड़े। इससे पहले कि लगे वो गीले गीले से। ठंड इतनी हो रही है, सुबह शाम की ठंड है, दोपहर को तो इतनी ठंड होती नहीं है। तो मैं ऊपर से ले आती हूँ कपड़े, तो चलिए चलते हैं ऊपर। बाकी अभी ठंड।
तो जी बस मॉर्निंग में इतना सारा काम हो जाता है घर का और फिर कपड़े धोना। तो सुबह मैंने सारे कपड़े धोए थे ये, तो अब आधे गीले हो गए, मतलब हल्के हल्के सूख गए हैं, और जो मोटे कपड़े हैं वो गीले हैं। सर्दियों में यही होता है, आधे कपड़े सूखते हैं और आधे कपड़े नहीं सूखते, और धूप भी अच्छे से निकल नहीं रही है। तो बस यहाँ पर रजाई के खोल ऊपर सुखाए थे मैंने, और भैया ऊपर थे तो वो ऊपर से फेंक रहे, मैंने कहा नीचे डाल दो, बेकार में मेरे को जीना पे चढ़ना पड़ेगा। तो बस भैया वही खोल फेंक रहे हैं और मैं बस इन्हें नीचे लेके जाऊंगी और फिर लेने जाऊंगी बच्चों को ट्यूशन से, क्योंकि टाइम भी शाम का हो गया है साढ़े पाँच। तो यहाँ पर स्कूटी का तो एक फ़ायदा है, बच्चों को स्कूल से ले आओ और ट्यूशन छोड़ने चले जाओ, तो बस स्कूटी का फ़ायदा बहुत अच्छे से उठाया जा रहा है। उनको ट्यूशन भी छोड़ के आ जाती हूँ, लेने भी आ जाती हूँ, तो काफ़ी फ़र्क पड़ा है मेरा स्कूटी आने से।
ये खेल रहा लाइटर से। हाँ लाइटर से बंदूक चलाएगा, ऐसे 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 बंदूक चलाएगा लाइटर से। जग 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 जग।
तो यहाँ पर मैं रज़ाई पर सारे खोल चढ़ा दूँगी, क्योंकि धोए थे तो बिना खोल के ना अच्छी नहीं लगती रज़ाई, काफ़ी हैवी भी है तो चढ़ाने में काफ़ी दर्द हो गया था हाथों में, बहुत भारी भारी रज़ाई है। ये मेरी सासू माँ के टाइम की रज़ाई है, मतलब उन्होंने ही बनवाई थी, तो काफ़ी मोटी मोटी रज़ाइयाँ हैं। तो बस यहाँ पर तीन चार थी, उन्हीं पर कवर चढ़ा के मैं रख दूँगी। और कवर चढ़ाने से एक भी फ़ायदा है कि गर्माहट होती है, तो कवर चढ़ाने से ना रज़ाई में थोड़ी गर्माहट होती है, कंबल में भी, और गंदे होने का भी डर नहीं रहता, तो ज़्यादा दिन तक भी चलती है, मतलब गंदी नहीं होती है। अगर इन पर कवर चढ़ा के रख देते हैं तो काफ़ी दिन तक चलती है। और बस यहाँ पर मैंने दो तीन पर चढ़ा दिए थे, अब कंबलों पे चढ़ा रही थी, तो तीन चार थी, मतलब चढ़ाते चढ़ाते हाथ में बहुत ज़्यादा दर्द हो गया था और काफ़ी रेत भी हो गया था नीचे, सोफ़े के कवर भी मैंने चढ़ाए थे, तो उसी में ही काफ़ी टाइम लग गया था। तो बस यहाँ पर सारा साफ़ सफाई कर दूँगी। और गुड्डू रो रहा है फ़ोन लेने के लिए, तो यहाँ पर मैं सारे झाड़ झूड़ के बिस्तर भी साफ़ करके लगा दूँगी झाड़ू। बाकी आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताना, और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर देना, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट से ही मैं यहाँ तक पहुँच पाई हूँ। और अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि आपको कि और किस चीज़ के ऊपर वीडियो चाहिए, तो आपको मैं उस पर वीडियो बनाऊंगी, मेकअप की या फिर साड़ी वगैरह की, तो बताना ज़रूर। बाकी यहाँ पर मेरे सारा बेड भी सही हो गया और कवर भी सारे चढ़ा दिए थे मैंने, और बस यहाँ पर झाड़ के और मैं लगा दूँगी झाड़ू।